Hello everyone, this is Neha Nishad and welcome to engineer study circle. एक बार फिर से मैं आपका बहुत अच्छे से स्वागत करती हूँ आपके ही यूट्यूब चैनल में, जिसका नाम है ENGINEER'S STUDY CIRCLE, जहाँ पे हम लोग प्रिपरेशन कर रहे थे आपका upssscje 2018 के एग्ज़ाम होने वाले हैं, जिनकी डेट है आपकी 30 जनवरी। तो हम लोगों ने स्टार्ट किया था, हम लोगों की आज क्लास का सेकंड क्लास है आपकी, और जिसमें हम लोग पढ़ रहे थे मुहावरे के बारे में, जो कि हम लोग इसके आगे कंटिन्यू करेंगे। तो चलिए क्या करते हैं, अपनी क्लास को आगे कंटिन्यू करते हैं। I hope आप लोग बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। तो जैसा कि आपको पता है कि हम लोगों ने कुछ 25 तक कंप्लीट कर लिए थे अपने जितने भी मुहावरे थे, तो उसी के बिहाफ पे आपके क्या होंगे, उसी के जैसे जो क्वेश्चंस होंगे ऐसे ही इनमें से ही आ सकते हैं। बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं क्योंकि डेली लाइफ में जो हम मुहावरे यूज़ करते हैं तो मोस्टली वैसे ही पूछे जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और ये है मेरा एक सोशल मीडिया हैंडल्स है, जहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपका Telegram Channel है। जैसा कि आपको पता है कि टेलीग्राम में आपको आपके जो इम्पोर्टेंट न्यूज़ होंगी वो मिलती रहेंगी, upssscje से रिलेटेड वो सारे आपके क्वेश्चंस मिलते रहेंगे। और ये आपका ENGINEER'S STUDY CIRCLE Instagram का है, ये हमारा फेसबुक का है। तो क्या करते हैं, चलिए बिना टाइम वेस्ट करते हुए अपने क्वेश्चंस को स्टार्ट करते हैं। आपको जैसा कि पता है कि टाइम बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो फालतू की बकबक नहीं, सिर्फ स्टडी करते हैं, ठीक है। और आपको कोई भी प्रॉब्लम हो किसी भी चीज़ से तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे लिख के ज़रूर से ज़रूर बताइए जो भी आपसे आपको प्रॉब्लम होती है किसी भी सब्जेक्ट में, Non-TECHNICAL में आपको चाहे करंट अफेयर्स हो, इंग्लिश हो, रीजनिंग हो, किसी में भी प्रॉब्लम्स होती है हिंदी में, तो आप वो कमेंट में पूछ सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा ये कुछ आपका ऐसे 200 तक मैं आपको करवा दूंगी जो मुहावरे होंगे, और जितना भी अगर जो भी आना होगा वो उसी के अंदर से आएगा। तो बहुत सेलेक्टेड मुहावरे होंगे जो आपके बार बार क्वेश्चन में पूछे जाते हैं, उन्हीं में से मैं आपको करवाऊंगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हमारा ये है क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी फिफ्थ, ठीक है, ट्वेंटी फिफ्थ तक हम लोग कर चुके थे। तो अब यहाँ पे हम लोग करेंगे ट्वेंटी सिक्स से। तो ट्वेंटी सिक्स में जैसे कि हमारा एक है कच्चे घड़े पानी भरना। क्या है हमारा? कच्चे घड़े पानी भरना। इसका अर्थ क्या होगा कच्चे घड़े पानी भरना में? कमजोर से मदद की अपेक्षा करना, ठीक ढंग से काम ना करना, कठिन काम करना या मूर्खतापूर्ण कार्य करना। तो कच्चे घड़े में पानी भरने का मतलब है कि पानी तो बह जाएगा कच्चे घड़े में और घड़ा भी नहीं भरा है, तो इसका मतलब क्या है? ठीक ढंग से काम ना करना। क्या है? जो काम ठीक ढंग से नहीं किया जाता है उसको कहा जाता है कच्चे घड़े में पानी भरना। नेक्स्ट मूव करते हैं, ये है आपका ट्वेंटी सेवन। यहाँ पे बोला जा रहा है छक्के छुड़ाना। तो छक्के छुड़ाने का क्या अर्थ होगा, जल्दी से आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइए। क्रिकेट के खेल का नियम है, क्रिकेट के खेल का एक नियम है छक्के छुड़ा देना, या किसी को हरा देना, या घायल करना, या परेशान करना।
तो बोलते हैं ना बच्चे, आज मैंने उसके तो छक्के ही छुड़ा दिए, इसका मतलब उसने क्या कर दिया, हरा दिया। तो इसका आंसर क्या होगा, हरा दिया। आप ठीक है, तो उसका क्या होगा, हरा दिया है। अगर आपको पसंद आ रहा है तो प्लीज़ इसको 500 प्लस लाइक तक पहुंचा दीजिए, ताकि थोड़ा सा मुझे भी मोटिवेशन मिले कि हाँ आप लोग पढ़ रहे हो, आप लोग अच्छे से कर रहे हो, क्योंकि इतने सारे आपके क्या हैं सब्सक्राइबर हैं और आप लोग देखते नहीं हो। अगर आपके सिलेबस से है और आप चाहते हो प्रैक्टिस करना बहुत अच्छे से, तो प्लीज़ वीडियो को अच्छे से देखिए और लाइक आप लाइक और भी कर दिया करिए। चलिए नेक्स्ट मूव करते हैं 28 की तरफ। चांदी का ऐनक लगाना। चांदी का ऐनक लगाने का क्या तात्पर्य है? घूस लेकर ही किसी का काम करना, मतलब किसी से घूस या ब्राइब लो तभी उसका काम करो, या कुछ भी काम करने के, जैसे बच्चे से बोलते हो ना मेरा ये सामान लिया तो मैं तुम्हें एक टॉफ़ी भी ले लेना या एक चॉकलेट ले लेना, तो मतलब ऐसे ही अपना बड़ा काम करने के लिए भी तो गवर्नमेंट या कहीं भी जाते हो तो वहाँ पर भी घूस देनी पड़ती है। तो इस चांदी का ऐनक से क्या तात्पर्य है, उसका क्या मतलब है कि किसी से घूस लेकर ही काम करना है या खूब लाभ होना है, किसी ना किसी प्रकार प्रतिष्ठा बनाए रखना है या बहुत अमीर होना है। तो चांदी का ऐनक का मतलब है कि अपनी मान प्रतिष्ठा बनाए रखना, एनी how, किसी ना किसी तरह से। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ है दाम लगाना। तो दाम लगाना का मतलब क्या हो जाएगा, मूल्य मूल्यांकन करना हो जाएगा, पूरी कीमत करना हो जाएगा आपका, आ, लागत मात्रक देना हो गया या मोल भाव करना हो, ठीक है। तो दाम लगाना मतलब क्या होता है, आप जब कोई भी पर्सन वो खरीदने जाते हो तो वहाँ पे आप अपना एक पर्टिकुलर रेट लगाते हो, तो मतलब आपकी नज़र में उस वस्तु की उतनी ही वैल्यू होती है, उससे माइनर या कुछ हो सकता है थोड़ा कम ज़्यादा, 1918 हो सकता है आपका, हाँ 1920, बट आप उसी के अकॉर्डिंगली क्या लगाते हो, उसका मूल्य लगाते हो। तो क्या करते हो आप, उसके मूल्य को आंकते हो, ठीक है, मतलब मूल्य आंकना होता है दाम लगाना। मोल भाव करना दाम लगाना नहीं होता है, मोल भाव करना तो आपका है कि हाँ आप उनसे बोल रहे हो कि कम ज़्यादा कर लो, बट जब आप उसकी लगाते हो वैल्यू तो आपको उसका आप अंदाज़ा लगाते हो हाँ कि हाँ इसकी वैल्यू इतनी हो सकती है। नेक्स्ट मूव करते हैं 29 की तरफ, तोते की तरह आंखें फेरना। तो इससे क्या मतलब है कि तोते की तरह आंखें फेर लेना, पुराने संबंधों को एकदम भुला देना, किसी रोग से बुरी तरह ग्रस्त होना, दोस्त के साथ विश्वासघात करना, बिना सोचे समझे निर्णय लेना। तो तोते की तरह आंखें फेरने का मतलब होता है कि अपनी जो बहुत रिलेटिव बहुत पास के हैं या पुराने संबंधों को आप हमेशा के लिए बुला देते हो कि हाँ तोते की तरह आंखें फेर लिए कि सामने भी कोई है हमको वो दिख नहीं रहा है, वो है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका नेक्स्ट है थर्टी फर्स्ट, दिन को दिन और रात को रात ना समझना। यहाँ पे क्या है, ना समझना। सूर्योदय से रात्रि रात्रि पर्यंत अथक कार्य करना, वास्तविकता को समझने की कोशिश ही ना करना, यथार्थ से अवगत ना होना, कोई बड़ा काम करते समय अपने सुख आराम का भी कुछ भी ध्यान ना रखना। मतलब आप एक काम में जब जुट जाते हो और उसी को कंटिन्यूसली करते रहोगे तो इसका मतलब आप दिन को दिन और रात को रात नहीं समझ रहे हो। जैसे अभी तो बच्चे कोई पढ़ता नहीं है ध्यान से, पर जैसे ही एग्ज़ाम आने वाले होते हैं तो सडन एक जुनून जाग जाता है उनको कि दस दिन के अंदर या पाँच दिन के अंदर वो अपना पूरा सिलेबस कंप्लीट कर लेंगे और उनको लगता है एक बार पढ़ने से ही कंप्लीट हो जाता है। पर उन पता नहीं है कि अगर ऐसा हो तो पूरे साल क्यों पढ़ाई की जाए, बारह महीने तक बच्चों को क्यों पढ़ाया जाता है, दो तीन महीने में ही ना ख़त्म कर दिया जाए। तो इसका मतलब दिन को दिन और रात को रात ना समझना। नेक्स्ट मूव करते हैं पौ बारह होना। पौ बारह होना का मतलब क्या होगा? दाव हारना, कार्य सिद्ध होना, लाभ ही लाभ होना या सुबह हो जाना। तो पौ बारह होना का अर्थ होता है लाभ ही लाभ होना, मतलब किसी चीज़ में बहुत ज़्यादा प्रॉफिट हो जाना, तो वो क्या हो जाएगा आपका लाभ ही लाभ होना। नेक्स्ट है मखमली जूते मारना। मखमली जूते मारना, मीठी मीठी बातों से लज्जित करना, व्यंग करना, धनी व्यक्ति को प्रताड़ित करना, अपमानित करना। तो मखमली जूते मारना मतलब क्या होता है? मीठी मीठी बातें करना, कि कोई मीठी मीठी बातें कर रहा है, इसका मतलब वो आपको मखमली जूते यानी कि मखमली जूते मार रहा है। तो जूता तो जूता होता है, चाहे मखमली मारे चाहे चमड़े का मारे। नेक्स्ट होता है रीढ़ टूटना। रीढ़ टूटने का अर्थ से क्या तात्पर्य है आपका? आधार ही ना रहना, निराश हो जाना, कमजोर हो जाना, दुर्दशाग्रस्त हो जाना। तो रीढ़ टूट जाना मतलब क्या हो जाता है? निराश हो जाना। क्या हो जाता है? निराश हो जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट पॉइंट है आपका थर्टी फाइव, शैतान की आंत, या तो शैतान की आंख या फिर शैतान की आंख। तो इसका मतलब क्या होगा आपका? अत्यंत धूर्त व्यक्ति, अत्यंत नगण्य, मतलब जो आपके किसी लायक नहीं हो या जो आपको मतलब आप एग्जिस्ट ही ना करता हो आपके लिए, या बहुत लंबी वस्तु या अत्यंत लाभदायक वस्तु। तो शैतान की आंख मतलब बहुत लंबी वस्तु, मतलब वो उस वस्तु का साइज क्या है, अरे ये तो शैतान की आंख है, तो शैतान मतलब बहुत बड़ा जेंट हो गया। तो वैसे ही क्या है आपका बहुत लंबी वस्तु। नेक्स्ट की तरफ मूव करते हैं, हमारा है थर्टी सिक्स, सुबह शाम करना। सुबह शाम करना का अर्थ क्या है? समय व्यतीत करना, आवारागर्दी करना, टाल मटोल करना या दिन रात करना। तो सुबह शाम करना मतलब होता है टाल मटोल करना। अरे चलो आज नहीं कल पढ़ लेंगे, अरे आज ये सेशन आया चलो कल हम दो सेशन एक साथ देख लेंगे। तो वो क्या है, टाल मटोल कर रहे हो, अरे चलो शाम को देख लेंगे, सुबह का शाम, शाम को सुबह। तो इससे क्या होता है, टाल मटोल हो जाता है, आज का भी नहीं हो पाता है, कल का तो आज के चक्कर में अरे अब तो कल वाला भी करना है, आज का भी करना है, डबल हो गया तो एक भी नहीं हो पाता है। नेक्स्ट करते हैं सूरत नजर आना, ठीक है, मतलब सूरत नजर आना होगा। क्या होगा? सूरत नजर आना। तो सूरत नजर आना का मतलब क्या होगा? गुण प्रकट होना, वास्तविकता का पता चलना, बहुत दिनों के बाद दिखाई पड़ना या उपाय सोचना। तो सूरत नजर आना का मतलब क्या हो जाएगा? बहुत दिनों के बाद दिखाई देना। नेक्स्ट है हाथ ऊंचा होना। हाथ ऊंचा होना का क्या तात्पर्य होगा? युद्ध में विजय प्राप्त करना, दान आदि के लिए मन में उदारता का भाव होना, अत्यधिक प्रतिष्ठित होना, किसी को मारने के लिए हाथ उठाना। तो हाथ ऊंचा होना का मतलब क्या है? दान आदि के लिए मन में उदारता का भाव, यानी कि हाथ ऊंचा करना हमेशा किसी ना, हाँ, कोई भी आपसे जो पर्सन लेने आए, मांगने आए, तो आप उसके लिए क्या करते हो? हमेशा हाथ खड़ा रखते हो कि खाली हाथ नहीं भेजते हो किसी को भी। नेक्स्ट है हमारा नाक में दम कर देते हैं, ठीक है, या नाक में दम कर देना। क्या है? नाक में दम कर देना, सांस ना लेने देना, सोने ना देना, बहुत परेशान करना, प्रदूषण फैलाना। ये तो भाई हर किसी ने सुना होगा या खुद ही बोला होगा किसी ना किसी के ऊपर। तो नाक में दम कर देना मतलब जीना हराम करना, बहुत परेशान कर देना। नेक्स्ट है हमारा अंगूठा चूमना। अंगूठा चूमने का क्या तात्पर्य है? इनकार करना, तिरस्कार करना, नासमझी करना या खुशामद करना। इसका मतलब क्या है? खुशामद करना, ठीक है। जैसे बहुत लोग नमस्ते करते हैं, वैसे बहुत लोग क्या करते हैं? हाथ चूमते हैं, अंगूठा चूमते हैं। तो इसका मतलब वो क्या करते हैं? खुशामद करते हैं। नहीं, अब ये नहीं है कि वो जो छोटे बच्चे अंगूठा चूसते हैं तो आप कह दो कि हाँ वो खुशामद कर रहा है, वो भी अपनी खुद की। तो वो अंगूठा चूसना और चूमना दो अलग-अलग बात है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अकल का पुतला का अर्थ क्या होगा? मतलब अकल का पुतला है तो बहुत बुद्धिमान है, बहुत चतुर है, अत्यंत अत्यंत धूर्त है या अत्यंत मूर्ख है। तो अक्ल का पुतला मतलब उसको बहुत ज़्यादा अकल है, वो बहुत क्या है आपका, बहुत ही वो बुद्धिमान है। तो क्या है आपका, वो बहुत ज़्यादा ही बुद्धिमान हो जाएगा। किसमें? क्योंकि अक्ल का पुतला यानी कि वो बहुत ही ज़्यादा क्या है, अक्लमंद है। नेक्स्ट है गागर में सागर भरना। गागर में सागर, आपको पता है कि ये क्या है पूरा, ये पूरा सागर है, ठीक है। और गागर आपका कितना है, इतना बड़ा। तो आप इतने बड़े गागर में ये पूरा सागर भरोगे तो इसका क्या मतलब होगा? सरस दोहों की रचा कर, रचना करना, मूर्खतापूर्ण कार्य करना, असंभव काम करना या थोड़े शब्दों में अधिक कहना। गागर में सागर भरना मतलब क्या होगा? थोड़े शब्दों में अधिक बात कहना। नेक्स्ट है, क्यों? जैसा कि आपको पता है कि यहाँ पे जितनी भी पढ़ाई होती है आपकी फालतू की बकवास नहीं होती, फालतू की गपशप नहीं होती है। सिर्फ और सिर्फ आपको क्या होता है, आपको पढ़ाई के बस आपको जितने आपको ज़रूरत होती है या जो आपके रिलेटेड सब्जेक्ट है थोड़े में आपको पूरा दिया जाता है। नेक्स्ट है चादर के बाहर पैर पसारना। चादर के बाहर पैर पसारने का अर्थ क्या है? आराम की नींद सोना, बढ़ा चढ़ा कर बातें करना, आत्म प्रशंसा करना, क्षमता से अधिक व्यय। चादर से बाहर पैर पसारना ये भी आप लोगों ने बहुत बार सुना है, मतलब अपनी क्षमता से ज़्यादा चीज़ों को आ, सोचना या क्षमता से ज़्यादा व्यय करना, व्यय मतलब खर्च करना। दिल पक जाना, दिल पक जाना का अर्थ का क्या हो जाएगा आपका? अत्यंत अच्छा लगना, प्रेम ना होना, अत्यंत पीड़ित होना, कष्ट पहुंचना। तो दिल पक जाना मतलब बहुत ज़्यादा पीड़ा में है। इसका क्या आंसर होगा? सी होगा। बहुत ज़्यादा पीड़ित है मनुष्य तो वो क्या है, उसका दिल अब पक चुका है। नौ दो ग्यारह होना का क्या हो जाएगा? मिलकर भाग, मिलकर कार्य करना, धोखे में पड़ना, निशाना बन जाना या रफू चक्कर। सबको पता है नौ ग्यारह, नौ दो ग्यारह का मतलब क्या हो गया? रफू चक्कर हो जाना, भाग लेना। तो देखते हैं कौन कौन बच्चे यहाँ से, कुछ लोग तो रफू चक्कर हो गए होंगे कि अरे क्या पढ़ना है, विलोम शब्द तो आता है, ये तो है नहीं, इतने मुहावरे तो हम कर लेंगे, ऐसा सोच कर यहाँ से नौ दो ग्यारह हो गए होंगे एक दो वीडियो, एक दो कुछ देख के। पर उनको क्या पता कि इसी में से क्वेश्चन आ जाएगा, तब फिर क्या कहेंगे, अरे हम तो रफू चक्कर हो गए थे। तो नौ दो ग्यारह मतलब क्या हुआ, रफू चक्कर। नेक्स्ट है नाक पर सुपारी तोड़ना। नाक पर सुपारी तोड़ने का अर्थ का क्या अर्थ होगा आपका, कि नाक पर सुपारी तोड़ना मतलब इज्जत उतार देना, घृणा कर प्रकट करना, बहुत परेशान करना और असंभव कार्य करना। तो नाक पर सुपारी तोड़ने का अर्थ होगा बहुत परेशान करना। क्या होगा? नाक पर सुपारी तोड़ने का अर्थ होगा आपका बहुत परेशान करना। नेक्स्ट की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट है हमारा पानी पीकर पूछना। ठीक है, क्या है हमारा यहाँ पे? पानी पीकर पूछना। तो इसका अर्थ क्या है? अनोखा काम करना, विपरीत काम करना, काम निकलने के बाद सोचना या आराम से विचार करना। अगर आपको इसका अर्थ नहीं पता है तो आप इसमें गेस करके, मतलब आप अपनी समझ से भी लगा सकते हैं। मतलब पानी पीने के बाद घर पूछना कि कहाँ है, तो मतलब काम निकलने के बाद सोचना कि अरे अब तो काम निकल गया, अब उसके बाद सोच रहे हैं कि हाँ हेल्प करनी है कि नहीं करनी है। नेक्स्ट है आपका भयभीत होना के लिए सही मुहावरा क्या होगा? मतलब भयभीत होना का क्या मतलब है? कलेजे पर सांप लोटना, कलेजे पर पत्थर पड़ना, कलेजा धक धक करना या कलेजा मुंह में आना। तो कलेजा धक धक करने लगना मतलब धक धक करना का मतलब क्या होना है? भयभीत होना है। ऐसे भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि इस अर्थ दे सकते हैं और पूछ सकते हैं इस अर्थ पे कौन सा मुहावरा सूट करेगा, और कभी-कभी मुहावरा देते हैं और ये पूछते हैं कि उसका अर्थ बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी वस्तु का आवश्यकता से कम होना के लिए सही मुहावरा है। तो इसमें क्या है, किसी वस्तु का आवश्यकता से कम होना तो क्या मतलब होगा? उंगली चाटना होगा, ऊँट में मुंह के मुंह में जीरा, ओस के चाटे प्यास ना बुझना या एक अनार सौ बीमार। तो आवश्यकता से कम होना मतलब ऊँट के मुंह में जीरा, जितनी ज़रूरत है उससे बहुत ही कम मिल रहा है। तो प्लीज़ इसको साथ में लाइक करते हुए भी चलिए अगर आपको समझ में आता है, अगर आप विजिट करते हैं तो, क्योंकि आपके लाइक से थोड़ा मोटिवेट होता है, मोटिवेशन मिलता है हमको भी कि हाँ बच्चे पढ़ रहे हैं, आप लोगों को समझ में आ रहा है। जब लाइक्स नहीं होते हैं और आपका कमेंट्स नहीं होता तो ऐसा लगता है कि शायद आप लोगों को समझ नहीं आ रहा है या क्या है वो पूरा पता नहीं चलता है। तो प्लीज़ इसको कमेंट करके भी आप अपना बता सकते हैं कि आपको किस तरीके से समझ में आ रहा है, आपको क्या, अ, हेल्प मिल रहा है। नेक्स्ट है, आधा तीतर आधा बटेर का अर्थ क्या है? आधा तीतर आधा बटेर का मतलब उचित सामंजस्य का अभाव, छोटा बड़ा होना, रंग बिरंग होना, बेमाल बेमेल का तथा बेढंगा होना। तो आधा तीतर आधा बटेर का अर्थ होता है बेमेल तथा बेढंगा। क्या होता है? बेमेल तथा बेढंगा। नेक्स्ट का के करते हैं गूलर का फूल होना। तो गूलर का फूल होने का अर्थ क्या है? कभी-कभी दिखाई देना, स्पष्ट दिखाई देना, कभी भी दिखाई ना देना और व्यर्थ की बात करना। तो गूलर का फूल क्या होता है? बहुत कम दिखाई देता है, कभी-कभी ही दिखाई देता है, तो मतलब कभी-कभी। नेक्स्ट है हमारा घाट घाट का पानी पीना, मतलब बहुत अनुभवी होना, बहुत यात्रा करना, अधिक लोगों से मित्रता करना या रोजगार के नए अवसर तलाश करना। तो घाट घाट का पानी पीने का मतलब है बहुत अनुभवी होना। क्या है? बहुत ज्यादा अनुभवी होना। नेक्स्ट मूव करते हैं, जहर का घूंट पीना। जहर का घूंट पीने का अर्थ क्या है? कड़वी दवा पीना, क्रोध को नियंत्रित करना, अपमानित होना या व्यंग सहना। तो जहर का घूंट पी लेना मतलब क्रोध को अंदर ही अंदर पी जाना, उसको क्या कर लेना, नियंत्रित कर लेना। नेक्स्ट मूव करते हैं, चोली दामन का साथ। चोली दामन का साथ मतलब एक दूसरे पर निर्भरता, एक दूसरे से शत्रुता, एक दूसरे से मित्रता, एक दूसरे से स्पर्धा। तो चोली दामन का अर्थ होता है एक दूसरे पर निर्भरता, यानी कि एक दूसरे पर क्या है, निर्भर है। नेक्स्ट है, अंधे की लकड़ी, अंधे की लकड़ी मतलब गंवार व्यक्ति, अनपढ़ व्यक्ति, एकमात्र सहारा और बिल्कुल असमर्थ होना। तो यहाँ पे क्या है, बिल्कुल असमर्थ होना। तो अंधे की लकड़ी का मतलब क्या होता है, एकमात्र सहारा। अंधे के पास सिर्फ एक लकड़ी है चलने के लिए, तो वैसे ही अंधे की लकड़ी मतलब क्या है, उसके पास एकमात्र सहारा है। अंडे का शहजादा, अंडे का शहजादा मतलब अरे भैया अंडे का शहजादा कि बस वो अंडे के अंदर है, वो अपने आप को समझ रहा है कि वो क्या है, वो शहजादा है। तो इसका मतलब वो कैसा व्यक्ति है, अनुभवहीन व्यक्ति है। वो हमेशा अपनी ही शेल में रहता है, अपने को ही सबसे ज्यादा समझता है। नेक्स्ट है अक्ल का दुश्मन। अक्ल का दुश्मन मतलब मित्र, शत्रु, महापंडित और महामूर्ख। तो अक्ल का दुश्मन मतलब महामूर्ख। क्या है, महामूर्ख। नेक्स्ट है आंखें बिछाना। आंखें बिछाने का क्या तात्पर्य है, प्रेम होना, झिड़की देना, प्रतीक्षा करना, आदर सत्कार करना। आंखें बिछाना मतलब आदर सत्कार, सॉरी प्रतीक्षा करना। क्या है हमारा, प्रतीक्षा करना। भाई आंखें बिछा रखी हैं कि कब आओगे या एग्जाम की डेट कब आएगी, भाई सब बच्चे प्रतीक्षा कर रहे हैं, जल्दी से आए, इस तरीके से। आकाश से बातें करना, घमंडी होना, बहुत ऊंचा होना, आकाशवाणी होना या अपने आप बोलते रहना। तो आकाश से बातें करने का मतलब होता है बहुत ऊंचे कर होना या बहुत ऊंचा करना। चुल्लू भर पानी में डूबना, यहाँ पे क्या है आपका, चुल्लू भर पानी में डूबना, इसका क्या तात्पर्य है, बहुत अधिक हानि होना। उसके बाद में है आपका बहुत अधिक दुखी होना, बहुत अधिक लज्जित होना और बहुत अधिक निराशा होना। तो चुल्लू भर पानी में डूब मरने का मतलब है बहुत अधिक लज्जित होना। क्या है, बहुत अधिक लज्जित होना। नेक्स्ट है मूछ मूंछ मुंडाना, मतलब जो मुस्टैशेस होती हैं, मुच्छें होती हैं, उनको मुंडवा लेना। तो उसका अर्थ क्या है, मूछें मुंडाने का अर्थ क्या होता है, बुरा भला सुनाना, अहंकारी होना, बनावटी बातें करना या हार मानना। तो मूंछ मुंडाने का अर्थ होता है हार मानना। नेक्स्ट है हमारा अंधों में काना राजा। अंधों में काना राजा का मतलब क्या हो जाएगा, ज्ञानियों में अल्प ज्ञान वाले का सम्मान होना, विद्वानों की सभा में मूर्ख का सम्मान होना, मूर्खों द्वारा विद्या की पूजा करना या दोस्तों की सभा में सज्जन का सम्मान होना। तो अंधों में काना राजा का अर्थ है ज्ञानियों में अल्प ज्ञान वाले को सम्मान देना। ठीक है, क्या है, जो ज्ञानी लोग हैं उनमें से एक कम ज्ञान वाले को बहुत ज़्यादा सम्मान मिल जाना। नेक्स्ट है आग में घी डालना क्या है? आग में घी डालना का तो मर्द तो मतलब यानी कि उसका तात्पर्य शुभ अवसर पर अड़चन डालना, यज्ञ करना, किसी के क्रोध को भड़काना या मूल्यवान वस्तु को नष्ट करना। तो घी में आग डालने का तात्पर्य है किसी के क्रोध को भड़का देना, यानी कि कोई गुस्से में है और उसके उसको गुस्से को और भड़का दिया। नेक्स्ट है ईमान बेचना। ईमान बेचने का तात्पर्य क्या हो जाएगा? धोखा देना, गलत काम करना या राना तोड़ना, अपने कर्तव्य से हट जाना। तो ईमान बेच देना मतलब अपने कर्तव्य से हट जाना, उसका जो कार्य है, उसका जो कम काम है वो और क्या है, अपने ईमान से बेच दिया, अपने कर्तव्य से हट गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका आज के लिए लास्ट रहेगा, भागीरथ प्रयत्न। भागीरथ प्रयत्न कौन है? भागीरथ पता है कौन थे? जिन्होंने गंगा जी को कहाँ पे पृथ्वी पे लाया था, तो वो भागीरथी थे। तो उनका प्रयत्न कैसा था, आप उससे रिलेट करके बता पाएंगे कि उन्होंने क्या किया था। साधारण प्रयत्न किया था, असाधारण प्रयत्न था, लगातार प्रयत्न करते रहना या कठोर तपस्या। तो भागीरथी ने क्या किया था? लगातार प्रयत्न करते रहे थे। इसी तरीके से जब तक कि हमको या जब तक कि आपको अपने लक्ष्य से आप पहुंच नहीं जाते अपने लक्ष्य तक, तब तक कि हमारा काम है आपको पढ़ाते रहना और आपका काम है लगातार प्रयत्न करते रहना, मेहनत करते रहना, जब तक कि आपको वो पॉइंट मिल ना जाए, आप अपने लक्ष्य तक पहुंच ना जाए। I hope आपको ये चैनल, आपको ये सेशन बहुत अच्छे से समझ में आया होगा और आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। तो please like, share and subscribe और कमेंट करके आप बताइए कि आपको कितना समझ में आया, कैसा रहा। Thanks for watching.